Welcome to exam Shivir academy. Exam Shivir academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जान रहे हैं, हम नंबर सिस्टम पढ़ रहे हैं। नंबर सिस्टम में अब तक की, अब तक पार्ट एट हो चुका है, अब पार्ट नाइन पढ़ेंगे। मैंने आपसे बताया था कि नंबर सिस्टम बहुत बड़ा टॉपिक है। अलग अलग एग्जाम में अलग अलग टाइप के क्वेश्चन, जैसे CGL में, chsl में, एमटीएस में, सीडीएस में, कैट में, अलग अलग एग्जाम में अलग अलग लेवल के अलग अलग टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन रिसेंट में पास्ट थ्री फोर ईयर से हर एग्जाम में कुछ ना कुछ नंबर सिस्टम के हर जगह से कॉन्सेप्ट मिलाकर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको नंबर सिस्टम में बहुत पढ़ना है, लेकिन छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं, इसीलिए कह रहा हूँ नंबर सिस्टम थोड़ा लेंदी हो सकता है कि बीस बाईस पार्ट बन जाए इसका, मैं कुछ भी नहीं छोड़ूंगा। बट क्या है कि छोटे छोटे कॉन्सेप्ट कई कितने बहुत ज़्यादा आएंगे आपको इसमें, ठीक है, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लंबा भी हो जाएगा और कई पार्ट में बनेगा। तो आज नंबर सिस्टम पार्ट नाइन है, इसमें हम पढ़ेंगे number of zeros at the end, शून्यों की संख्या निकालना। माने कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन करेंगे और उसमें हम पता करेंगे कि at the end, at the result, result में कितना जीरो आएगा। मतलब अगर कहीं मल्टीप्लिकेशन हो रहा है ढेर सारे नंबर्स का, हमें पता करना है कि मल्टीप्लिकेशन होने के बाद उसका प्रोडक्ट का जो रिजल्टेंट आएगा, मतलब वो जो गुणा होने के बाद गुणनफल आएगा, कितना उसके उस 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 नंबर में कितना जीरो होगा गुणनफल आने के बाद। कहीं डिवाइड कर रहे हैं तो पता करेंगे वो जो भाग देने के बाद कितना जीरो आएगा, क्या एडिशन कर रहे हैं, सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं, तो हम ये पता करेंगे कि कितना जीरो आएगा। इस बात का मतलब है कि number of zeros at the end, इसीलिए एट the end लिखा है कि आप पूरा मैथमेटिकल ऑपरेशन करने के बाद जो भी रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट में कितना जीरो आएगा, इसका ये मतलब है, ठीक है। तो हम इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं। जैसे सपोज मैं आपसे कहूं, अब ध्यान से समझना क्या इसमें पढ़ना है, क्या कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सपोज मैं आपसे कहूं पंद्रह, ठीक है, इंटू बीस इंटू तेरह, ठीक है। अब आप इसका मल्टीप्लिकेशन करोगे, जब मल्टीप्लिकेशन करोगे तो क्या मल्टीप्लिकेशन करने पे आएगा, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह दूना तीस, तीन सौ हो गया, इंटू तेरह, तेरह तिहाई उनतालीस। देखो ये आपने मल्टीप्लिकेशन किया तो ये देखो एट the end में दो जीरो मिला। अब हमें यही पता करना है, ये तो अभी मल्टीप्लिकेशन किया, जैसे पंद्रह माइनस सत्रह प्लस नाइन्टी एट। अब ऐसे भी कुछ ऑपरेशन होंगे।
अब इसमें पता करना है क्या इस, इसको एडिशन करने के बाद इसमें कितना जीरो आएगा। जैसे इसी को देख लो, अंठा नाइन्टी एट प्लस फिफ्टीन कितना होगा, ninety eight plus ten, one zero eight plus five कितना होगा, एक सौ तेरह, ठीक है ना, एक सौ तेरह होगा। अब एक सौ तेरह में से सत्रह माइनस करेंगे हम, ठीक है ना, ठीक है, तेरह में से सात गया, सात छः तेरह, दस में से एक गया नौ, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर जीरो नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसी तरह हम पता करेंगे, जैसे ये मल्टीप्लिकेशन की है तो इसमें पता चला हमें दो जीरो आ रहे तो हम लोग मल्टीप्लिकेशन करके, अब क्या बड़ा सा नंबर रहेगा तो उसमें मल्टीप्लिकेशन तो करोगे नहीं, उसमें कुछ शॉर्ट ट्रिक्स लगाना होता है। अब ये एडिशन है, छोटा एडिशन था तो करके देख लिए, इसी तरह बड़े बड़े एडिशन आएंगे तो उसमें सोचना पड़ेगा कितना जीरो आएगा, ठीक है। जैसे जैसे देखो मैं आपको बेसिक समझा के ही क्वेश्चन पे जाऊंगा, ठीक है, बेसिक समझा के ही। जैसे देखो मैं बोलूँ दस तीन सौ, ठीक है, नौ हजार प्लस नौ हजार प्लस छः हजार साठ हजार, ठीक है। अब ऐसे इसको एडिशन करना है तो आपको पता करना होगा कितना जीरो है, तो कैसे पता करोगे, ये तो करोगे पहले ये लिखोगे साठ हजार लिखोगे, उसके बीच उसके नीचे नौ हजार लिखोगे, उसके नीचे तीन सौ लिखोगे, फिर दस लिखोगे। लेकिन अगर आप देखोगे ना कि, तो देखो मैं शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, पहले देखो पहले क्या करोगे, साठ हजार लिखोगे, साठ हजार लिखोगे, फिर नौ हजार लिखोगे, फिर क्या करोगे तीन सौ लिखोगे, तीन सौ लिखोगे, फिर दस लिखोगे, यही तो, फिर दस लिखोगे आप, फिर दस लिखोगे। अब इसको ऐड करोगे, ठीक है, इसको ऐड करोगे, ऐड करोगे तो कितना जीरो आएगा कुल मिलाकर, यहाँ पर तो एक आ जाएगा, यहाँ पर तीन आ जाएगा, यहाँ नौ आ जाएगा, छः आ जाएगा, यहाँ पर जीरो आ जाएगा। तो बार बार तो ऐसे एडिशन करोगे नहीं, मेरे कहने का मतलब समझना, बार बार तो ऐसे एडिशन करोगे नहीं, बार बार ऐसे मल्टीप्लीकेशन तो करोगे नहीं कि एट the end result में चाहे एडिशन हो, मल्टीप्लीकेशन हो, सब्सट्रैक्शन हो, डिवीजन हो, कुछ भी हो, आपको एट the end result में कितना जीरो मिल रहा है इसी जीरो का पता लगाना है। अब बार बार तो मल्टीप्लाई करोगे नहीं, खूब बड़ा नंबर मिल गया तो बैठ के आठ नौ डिजिट का नंबर मिल गया तो मल्टीप्लाई तो नहीं करोगे ना, वहां पर शॉर्ट ट्रिक्स लगाएंगे। जैसे ये एडिशन था, तब यहाँ यहाँ पर क्या, अब आप एडिशन करोगे क्या, अब एडिशन करोगे तो ये तो छोटा चार नंबर था, मतलब दस बीस नंबर का आ जाएगा, एडिशन कैसे करोगे उस टाइम। तो उस समय शॉर्ट ट्रिक्स जानना जरूरी है कि एट the end result में कितना जीरो आएगा। इसीलिए था वो जो टॉपिक था number number of zeros at the end, end में कितना जीरो है, लास्ट में कितना, राइट साइड से कितना जीरो, यही आपको पता लगाना है, ठीक है। अब हम कुछ रूल सीखेंगे इसमें कि क्या रूल है, कैसे है, ठीक है। अब इतना आप तो बेसिक आपको आइडिया पता चल गया होगा कि हम पढ़ने वाले क्या हैं। अभी मैंने आपको बताया कि हम पढ़ने वाले क्या हैं, अभी मैं कोई रूल नहीं बताया, अभी मैं बताया हूं कि पढ़ने वाले क्या हैं। चलो, जैसे मैं ऐसे बोलूं आपसे twenty into twenty into thirty into fifty into hundred. अब मैं आपसे कहूँ कि इसमें कितना जीरो है तो आप तो ऐसे देख के ही बता सकते हो एक, क्योंकि आपको पता है किसी संख्या में जीरो होने पर, किसी संख्या में जीरो होने पर, जैसे किसी संख्या में जीरो तो आप तो ऐसे करोगे ना, एक दो, किसी संख्या में अगर जैसे दस के साथ किसी संख्या के मल्टीप्लाई कर दो तो उतना जीरो, दस में एक जीरो तो एक जीरो एक्स्ट्रा बढ़ जाता है, सौ है दो जीरो, दो जीरो एक्स्ट्रा बढ़ जाता है। लेकिन यहाँ पर आप ऐसे जोड़ोगे दो एक तीन एक चार एक पाँच, लेकिन पाँच जीरो नहीं आएगा, छः जीरो आएगा। क्यों आएगा? बस यहाँ से कहानी स्टार्ट होता है। तो देखो इसको अगर इसका हम फैक्टर करें तो ये फैक्टर क्या होगा, टू इंटू टू, दो दूनी चार, पच्चीस बीस, ठीक है। अब देखो इसका फैक्टर करते हैं, दो दूना चार, छः पच्चीस तीस होता है ना, दो तीन छः, छः पच्चीस तीस होता है, ठीक है। टू इंटू थ्री, दो तीन छः पच्चीस तीस, इसका करेंगे फैक्टर तो क्या होगा, पाँच पच्चीस पच्चीस दूना पचास, यही तो आएगा। इसका हंड्रेड करेंगे क्या आएगा, पाँच का स्क्वायर पाँच पच्चीस पच्चीस, दो का स्क्वायर, यही तो आएगा। इसका अगर फैक्टर करोगे, देखो अब यहाँ से अभी तक मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था कि हमें पढ़ना क्या है, अब मैं इसकी इसके पीछे का बैकग्राउंड समझा रहा हूँ कि कैसे हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगर देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, देखो अब ये मल्टीप्लिकेशन करना है तो एक बचपन से आप लोगों को सिखाया होगा कि अगर सौ के साथ किसी नंबर का मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो वो नंबर मल्टीप्लिकेशन होने के बाद सौ में दो जीरो तो उस नंबर में दो जीरो बढ़ जाता है। लेकिन अब देखो ऐसे कोई नंबर है तो आप ये एक दो तीन चार पाँच जीरो जोड़ोगे तो पाँच जीरो नहीं आएगा। इसका कुछ रूल है कि क्या कैसे कितना पता करेंगे इसका प्रोडक्ट में कितना रूल आएगा, कितना जीरो आएगा, यही हम पता करते हैं। तो इसको आप क्या लिखोगे, इसको लिखोगे ना two power two into five, इसको क्या लिखोगे two into three into five, इसको क्या लिखोगे फाइव स्क्वायर इंटू टू, इसको लिखोगे फाइव टू स्क्वायर, यही तो लिखोगे आप, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं लिख सकते, यही लिखोगे आप। अब देखो क्या हो जाएगा, दो बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाते हैं, दो पावर दो है, एक तीन एक चार दो छः, टू पावर सिक्स लिखोगे, देखो दो एक तीन एक चार दो छः, ठीक है। अब देखो पाँच का देख लेते हैं, पाँच में एक दो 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 चार दो छः, दो छः इंटू एक दो दो चार दो छः, ठीक है, और ये इंटू थ्री, यही तो हुआ, यही तो लिखोगे ना। तो देखो ध्यान से सुनो, किसी संख्या में जीरो कब बनेगा, जब किसी संख्या में जीरो कब बनेगा, ध्यान से सुनो। हम किसी भी संख्या में जीरो तब पाते हैं जब उस हम जब दो और पाँच का कॉम्बिनेशन मिलता है। दो और पाँच का अगर कॉम्बिनेशन मिलता है तो हमें उस उस मल्टीप्लिकेशन में कोई भी नंबर हो, कुछ भी हो, अगर दो और पाँच का जितना कॉम्बिनेशन मिलेगा, जैसे दो और पाँच का एक कॉम्बिनेशन मिला, two square into five square का इसमें दो कॉम्बिनेशन मिला, two cube into five cube का तीन कॉम्बिनेशन मिला, ठीक है ना, मतलब two two into five into two into five into two into five, तीन कॉम्बिनेशन मिला कि नहीं इसमें, मतलब टू और फाइव का एक combination, two square into five square का एक कॉम्बिनेशन, यहाँ पर ऐसे टू इंटू फाइव का एक combination, two square into five square में इसमें टू इंटू फाइव दो बार शामिल है, इसमें टू इंटू फाइव तीन बार शामिल है। इतना तो आपको समझ में आ रहा है ना। तो जितने बार शामिल होगा उतने उतने जीरो आएंगे। जैसे देखो इस पे कितने जीरो आएंगे, एक जीरो आएगा, इसमें कितना जीरो आएगा, दो जीरो, क्योंकि पच्चीस पाँच पच्चे पच्चीस चौके सौ, इसमें देखो क्या है, पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस और अट्ठे एक सौ पच्चीस अट्ठे कितना हो जाएगा, एक हजार, ठीक है ना, एक सौ पच्चीस अट्ठे कितना हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा। तो कुल मिलाकर क्या आपको समझ में आया, कुल मिलाकर आपको यही समझ में आया ना कि किस कभी भी मल्टीप्लिकेशन में मल्टी, अभी यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन की मैं एक एक चीज छोटे छोटे चीज को आपको तोड़ तोड़ के समझाता हूँ। यहाँ पर आपने, यहाँ पर अगर आप किसी इस नंबर का मल्टीप्लिकेशन करोगे, वाट एवर कुछ भी मल्टीप्लिकेशन आए, लेकिन उस मल्टीप्लिकेशन के रिजल्टेंट में, मल्टीप्लिकेशन के रिजल्टेंट में अगर हमें पता करना है कितना जीरो आएगा, तो हम देखेंगे टू और फाइव का कितना कॉम्बिनेशन बन रहा है, टू और फाइव का कितना कॉम्बिनेशन बन रहा है। जाहिर सी बात है पांच दूना दस करोगे, अच्छा इतना समझ में आया कि नहीं, टू इंटू फाइव का कितना, यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन, या टू इंटू फाइव का दो कॉम्बिनेशन, या टू इंटू फाइव का तीन कॉम्बिनेशन, क्योंकि two into five, two into five, two into five, तभी तो मिलाकर लिखा हूँ तीन कॉम्बिनेशन, तो यहाँ पर तीन जीरो आएगा, यहाँ पर एक जीरो आएगा, यहाँ पर दो जीरो आएगा, ठीक है। तो अभी देखो मोरल ऑफ the story क्या है इसका, कैसे हम समझेंगे। कोई भी नंबर दिया हो, जब हमें टू इंटू फाइव का कॉम्बिनेशन मिलेगा, और वो भी कॉम्बिनेशन डिपेंड करता है, जैसे देखो two into three into five into two है, ठीक है, लेकिन अब देखो तुम ही सोचो, अब इसमें कॉम्बिनेशन बनाओगे तो एक कॉम्बिनेशन टू इंटू फाइव का बनेगा, दूसरा कॉम्बिनेशन टू इंटू फाइव का बनेगा, तीसरा कॉम्बिनेशन किसका बनेगा, सिर्फ टू का बनेगा, फाइव तो रहा ही नहीं, ठीक है। तो अब आपको क्या सोचना है, कभी भी हमें देखना है कि किसी नंबर में कितना जीरो आ रहा है, तो हम देखेंगे टू इंटू फाइव का कॉम्बिनेशन कितना बन रहा है। देखो यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन, दो कॉम्बिनेशन, यहाँ पर अकेले दो अकेले रह जा रहा है, यहाँ पर कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है। तो इसका मतलब क्या समझ में आया कि हम चेक करेंगे टू इंटू फाइव का जो कॉम्बिनेशन बना है, हम चेक करेंगे कि दो दो का पावर और पांच के पावर में कौन सबसे कम है? देखो दो के पावर और पांच के पावर में कौन कम है? पांच का पावर कम है, ठीक है। तो जितना दो के पावर में और पांच के पावर में देखेंगे कौन कम है, जो कम रहेगा उतना ही नंबर, जो कम रहेगा, जो पावर कम रहेगा उतना ही number of zeros आएंगे उस प्रोडक्ट में, ठीक है। जैसे देखो two into two power three five into five square है, इसमें तीन और दो में कौन छोटा है? दो छोटा है, फाइव के पावर टू है, ठीक है ना। मतलब हम देखेंगे कि टू के पावर कितना है, पांच के पावर कितना है, और पावर में भी देखेंगे कौन पावर छोटा है। देखो ये पांच स्क्वायर है, टू क्यूब है, तो ये छोटा है, वैल्यू की बात नहीं कर रहा हूं, मतलब ये पावर है दो है, पावर तीन है, तो हम छोटा वाला पावर लेंगे। तो कौन सा पावर लेंगे? छोटा। तो इसका मतलब ये बताता है कि अब इसका जो मल्टीप्लीकेशन होगा, इस मल्टीप्लीकेशन में सिर्फ दो ही जीरो मिलेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल मैं और समझाता हूं, अभी इस, अभी इस क्वेश्चन को करेंगे, पहले एग्जाम्पल समझो, ये आपको समझ में आना चाहिए। जैसे देखो टू पावर तेईस इंटू फाइव पावर सिक्सटीन, अब देखो कौन बड़ा है, दो के पावर तेईस है और पांच के पावर सोलह। मैंने बोला पावर का कंपैरिजन करो, जो पावर छोटा होगा समझो कि उतना ही जीरो आएगा। मतलब यहाँ पर सोलह पावर है, यहाँ पर तेईस पावर है, मतलब कि सोलह कॉम्बिनेशन बनेंगे दो और पांच के। उसके बाद बकिया सोलह चार बीस, मैंने सात, टू पावर सेवन जो बचेगा उसका कोई पांच के साथ कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि सोलह तक कॉम्बिनेशन बनेगा, मतलब कि जो भी नंबर का मल्टीप्लीकेशन होगा उसमें सोलह डिजिट, सोलह, सोलह बार जीरो आएगा, ठीक है। सोलह मतलब उस नंबर के एंड में सोलह, सोलह संख्या जीरो की रहेगी, ठीक है। जैसे एक हजार में जीरो तीन, तीन संख्या है, उसी तरह इसका मल्टीप्लीकेशन होगा उसमें सोलह जीरो रहेंगे एंड में, ठीक है। समझ गए होंगे आप बात। फिर देखो उसी तरह अब कॉन्सेप्ट है कि क्या सर हमेशा दो ही बड़ा रहेगा? नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। फिर से देख लो, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि सिर्फ दो ही बड़ा रहे। अब जैसे देखो, अब ऐसे कहीं आ गया two power ten into five power fifteen, मैंने क्या बोला, कौन जो बड़ा है उसको नहीं लेंगे, जो छोटा पावर उसको नहीं जीरो आएंगे। अब देखो two power ten five power fifteen, कौन छोटा है? पावर में दस, दस है, यहाँ पर पावर में पंद्रह है, तो कौन सा पावर कम है? ये वाला पावर कम है। तो कितने दो, दो और पांच के कॉम्बिनेशन बनेंगे? दस कॉम्बिनेशन बनेंगे। जितने कॉम्बिनेशन बनेंगे उतने जीरो होंगे इसके प्रोडक्ट में, ठीक है। तो मतलब जीरो की संख्या, number of zeros कितने आएंगे? number of zeros दस आएंगे, ठीक है। आप समझ गए होंगे। फिर मैं एक बार समझा दे रहा हूं एक और एग्जाम्पल से। मान लो कोई प्रोडक्ट किया।
जैसे टू पावर, अब सोचो ध्यान से, two power seventeen into seven power two into five power seven, ठीक है ना। मैंने क्या बताया, कोई भी मल्टीप्लीकेशन रहे सिर्फ हमें दो और पांच पे फोकस करना है। दो और पांच के अलावा, पहले दो और पांच के अलावा कोई भी प्राइम नंबर हमें उसको नहीं देखना है। पहले तो कोई भी मल्टीप्लीकेशन हो उसको पहले प्राइम नंबर में तोड़ो, प्राइम फैक्टर करो। प्राइम फैक्टर करने के बाद इस तरफ पावर के फॉर्म, इंडेक्स के फॉर्म, एक्सपोनेंट के फॉर्म में लिखो। इन, इस, इन, ऐसे लिखने के बाद आप देखो दो और पांच के कॉम्बिनेशन में किसका पावर कम है। अब देखो दो पावर सत्रह है, पांच पावर सात है, यहाँ सेवन पावर टू है, तो दो से तो कोई सात, सात प्राइम नंबर, इससे कोई मतलब नहीं, हमें सिर्फ दो और पांच पे फोकस करना है। तो पांच का पावर कम है, सात है, यहाँ सत्रह है, तो मतलब कितने, जितने जो कम पावर रहेगा उतने कॉम्बिनेशन बनेंगे। तो दो और पांच के कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, दो और पांच के सात कॉम्बिनेशन बनेंगे, ठीक है। इसका मतलब number of zeros कितने आएंगे, जीरोस कितने आएंगे, सात आएंगे। समझ गए आप? तो बस उसी अब कॉन्सेप्ट आप समझ गए होंगे। अब देखो, अब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब देखो, अब इसका मैंने प्राइम फैक्टर किया, दो का, बीस का मैंने फैक्टर किया, बीस का आ गया टू पावर टू इंटू फाइव, तीस का किया फैक्टर ये हो गया दो तीन छः पच्चीस तीस, पाँच पच्चीस पच्चीस दूनी, इसका सब फैक्टर किया। उसके बाद हमने सब फैक्टर को एक साथ सेम बेस वाले के एक साथ लिखा, two power six five power six, देख लो एक बार जोड़ के, दो एक तीन दो पाँच, दो एक तीन एक चार दो छः पाँच, एक दो दो चार दो छः छः, ठीक है। अब देखो छः छः मतलब कि दो के पावर भी सिक्स, फाइव के पावर भी सिक्स, मैंने पावर बराबर की। अब तक मैंने क्या बताया, देखना है कि दो के पावर में पांच के पावर में कौन कम है, जो कम होगा उतना ही number of zeros आएंगे। चाहे दो कम होगा, दो के पावर कम होगा तो उतना ही जीरो आएंगे, चाहे पांच के पावर में कम होगा, जो पावर कम होगा उतना ही जीरो आएंगे। और यहाँ पर देखो बराबर आ गए, मतलब बर, अच्छी बात है ना, बराबर आएगा मतलब कि टू, टू इंटू फाइव का छः, छः कॉम्बिनेशन बनेगा, ठीक है। तो मतलब इसमें कितना जीरोज आएंगे, number of zeros कितना होगा, number of zeros सिक्स आएगा, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे मैं क्या बोल समझाना चाह रहा था। चलो फिर देखो एक क्वेश्चन और कर लो, फिर मैं न्यूमेरिकल पे आ जाऊंगा, ठीक है। देखो।
जैसे मैं आपसे कहूं one into two into three into four into five into six into seven into eight, ठीक है, इंटू नाइन इंटू टेन। मैंने आपको बताया था इसका, इसका मतलब क्या होता है, इसका क्या मतलब होता है, फैक्टोरियल मतलब होता है इसका, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है, फैक्टोरियल मतलब होता है, ठीक है। लो यहाँ लिख दिए तो दिख रहा होगा आपको, इंटू टेन, ठीक है, इंटू टेन मतलब इसका मतलब होता है फैक्टोरियल टेन। फैक्टोरियल टेन को लिखने का तरीका होता है वन, वन से नेचुरल, वन से लेके स्टार्ट करो उस नंबर तक पहुंच जाए। फैक्टोरियल टेन का मतलब one two one into two into three four five six seven eight nine ten. अब आपको पता करना है कि number of zeros कितने हैं इसमें, number of zeros कितने हैं, आपको बताना है कि number of zeros कितने हैं, ठीक है। कैसे बताओगे आप बताओ, इसको बताना क्या है, number of zeros, ठीक है। कैसे पता करोगे, निकालो एक बार। देखो जब भी कभी ऐसे आए ना तो मैंने आपसे क्या बोला कि घबराना नहीं है, बस प्राइम फैक्टर में तोड़ दो उसको, प्राइम फैक्टर कर दो, उसके बाद आपको टेंशन ही नहीं लेना है। एक का तो एक हो गया, चलो ठीक है, इसका टू हो गया, थ्री तो थ्री रहेगा, इसका प्राइम फैक्टर करोगे क्या आ जाएगा, टू पावर टू आ जाएगा, फाइव तो फाइव रहेगा, सिक्स का क्या होगा टू इंटू थ्री हो जाएगा, सेवन तो ऐसे ही रहेगा, एट का क्या होगा टू पावर थ्री हो जाएगा, नाइन का क्या होगा थ्री पावर टू हो जाएगा, ठीक है। प्राइम फैक्टर में ही कर दिया हूँ, टू इंटू फाइव हो जाएगा, ठीक है, टू इंटू फाइव। दिख रहा है कि नहीं आपको? नहीं दिख रहा है, टू इंटू फाइव हो जाएगा, ठीक है। चलो number of zeros कितने हैं बताना है आपको, ठीक है। वन टू थ्री फोर का हो गया, फाइव सिक्स का हो गया, सेवन एट नाइन और टेन, ठीक है। वन मिनट, चलो ठीक है। अब बस फैक्टर में तोड़ लिया आपने, क्या लिखना है अब देखो, देख लो कितना पावर है, टू की पावर कितना है। अब आपको इसमें किसी भी नंबर से मतलब नहीं है, क्योंकि आपने अभी मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाया कि दस आने के लिए, दस आने के लिए मतलब मिनिमम जीरो मिनिमम एक जीरो लाने के लिए आपको दो और पाँच का कॉम्बिनेशन चाहिए। आपने अभी देखा कि किसी भी संख्या में प्रोडक्ट करने पर जीरो तभी आता है जब दो और पाँच का कॉम्बिनेशन होता है। दो और पाँच का कॉम्बिनेशन में दस आता है, मतलब दस लाने के लिए मिनिमम एक दो चाहिए और एक पाँच चाहिए, इसी का एक कॉम्बिनेशन होना चाहिए, यही तो है। तो आपको इसमें चाहे कुछ भी नंबर, उससे आपसे क्या मतलब है, आपको सिर्फ दो और पांच का कॉम्बिनेशन ढूंढना और कुछ नहीं। ये क्या मल्टीप्लीकेशन आएगा उससे कोई मतलब नहीं। ये है कि मल्टीप्लीकेशन होने के बाद हमें number of zeros पता करना है, कितना जीरो जाएगा, बस उसके लिए दो और पांच का कॉम्बिनेशन देखेंगे। क्यों देखेंगे? क्योंकि एक दस लाने के लिए, मिनिमम दस लाने के लिए दो और पांच का कॉम्बिनेशन चाहिए, बस हो गया। यही आप चेक करो, अब जोड़ लो इसको, तीन ये दो दो एक, मतलब एक दो एक तीन, तीन एक चार, चार तीन सात, एक आठ, आठ, ठीक है, दो एक तीन एक चार तीन सात एक आठ, टू पावर एट आ गया इंटू, ठीक है। अब पांच का देख लो, एक दो, फाइव पावर टू, यही तो हुआ, और कुछ हुआ, कुछ और कुछ आएगा। अब देखो, अब ध्यान से देखो मिनिमम कॉम्बिनेशन कितना बनेगा। मैंने आपसे क्या बोला कि दो और पांच में देखना है किसका पावर कम है, जिसका पावर कम है उतना ही जीरो आएगा। ऊपर से ये भी आपको चेक करना है, अगर बराबर आ जा रहा है दो और पांच के पावर बराबर तो अच्छी बात है, जितना दो अगर बराबर है उतना ही पावर होंगे। अगर मान लो दो के पावर दस है, पांच के पावर भी दस है, मतलब कि अगर प्रोडक्ट करोगे तो उसमें ट्रेलिंग में, उसके पीछे उस नंबर के ट्रेलिंग में, मैंने उस इंड में दस पावर आएंगे। मान लो दो के पावर बीस है, पांच के पावर बीस है, तो उस तो उसके इंड में प्रोडक्ट करने पर बीस जीरो आएंगे, कहने का मतलब यही है, ठीक है। तब जोड़ लो, दो एक तीन एक चार तीन सात एक आठ, पांच का देख लिया आपने, पांच में ठीक है दो ही हो गया, तो कितना जीरो आएगा सोच लो। दो, पांच के पावर दो है मतलब कम है, यही तो है, मतलब आठ और दो में छोटा कौन है, दो छोटा है, तो जितना जो कम पावर रहेगा उतना ही जीरो आएगा। मतलब number of zeros कितने होंगे, प्रोडक्ट करने पर दो आएंगे, दो जीरो आएंगे एट the end में, ठीक है। अब इसका प्रोडक्ट कर लोगे तो यही आएगा, ठीक है। चलो, अगर आपको भरोसा नहीं हो रहा तो मैं प्रोडक्ट करके भी दिखा दे रहा हूँ, ठीक है।
देख लो, पाँच दूना दस, चार तिहाई बारह, एक सौ बीस हो गया कि नहीं? पाँच दूना दस, चार तिहाई बारह, एक सौ बीस हो गया। अब देखो एक सौ बीस और देखो छः सत्ते बयालीस, अब ऐसे कर लो ना मल्टीप्लिकेशन, छः सत्ते बयालीस, आठ नवा बहत्तर इंटू दस, बस यही तो है। अब यही मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक सिखाया था मल्टीप्लिकेशन का, चलो यहाँ पे कर देते हैं, यहाँ पे करता हूँ, क्या आएगा? बयालीस और बहत्तर, दिख रहा है? हाँ देखो बयालीस और बहत्तर, दो दूना चार, इसका इसके साथ, फिर इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, चार दूनी आठ, सात दूनी चौदह, चौदह आठ कितना हुआ? चौदह छः बीस दो बाईस, कैरी दो, सात चौके अट्ठाईस, उनतीस तीस, ठीक है ना? दो दूनी चार, चार दूनी आठ, सात दूनी चौदह, चौदह छः बीस दो बाईस, सात चौके अट्ठाईस, उनतीस तीस, फिर बारह का मल्टीप्लाई कर दो इसमें, ठीक है, बारह का मल्टीप्लाई करो, अभी ये दो जीरो आ ही जाएगा, ठीक है। बारह चौके अड़तालीस, बारह दूनी चौबीस, चार अट्ठाईस, बारह चौके अड़तालीस, बारह दूनी चौबीस, चार अट्ठाईस, ठीक है, बारह तिहाई छत्तीस, बारह तिहाई छत्तीस। देख लो प्रोडक्ट की है ना, दो जीरो आया कि नहीं? तो आप इतना एग्जाम में आप इतना मेहनत नहीं करोगे ना, एग्जाम में तो आपको शॉर्टकट अप्रोच लगाना है, तो आपका यही अप्रोच रहेगा कि दो और पाँच पे कंसंट्रेट हो जाओ। एग्जाम में पूछा जाता है find the number of, find the number of zeros at the at the end of this product, मतलब इस संख्या का गुणनफल करने पर जो गुणनफल है उस गुणनफल में कितने जीरो आएंगे। तो आप ऐसे गुणा करोगे, ऐसे मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आपका नुकसान हो जाएगा, टाइम खराब हो जाएगा। तो बस दो और पाँच पे कंसंट्रेट करो, आपको देखने से पता चल जाएगा कि हाँ दो ही जीरो आएंगे। कैसे जीरो आएंगे? अभी आपने देखा था कि दो के पावर आठ था और दो के पावर पाँच था, तो मैंने कहा कि दो के पाँच के पावर दो था। मैंने कहा कि जिसका पावर कम होता है समझो उतना ही कॉम्बिनेशन बनेंगे। इसमें पाँच का पावर दो है तो मतलब दो ही कॉम्बिनेशन बने, क्योंकि ये कम था इसका पावर, ठीक है। चलो एक चीज और देखो, एक कॉन्सेप्ट और समझो। ये तो मल्टीप्लिकेशन में हो गया कि हम कैसे समझेंगे कि ये कितना जीरो हो जाएगा, ठीक। अगर एडिशन हुआ तो क्या होगा? एडिशन सब्सट्रैक्शन में सेम रूल है, ठीक है ना। एडिशन सब्सट्रैक्शन में सेम रूल का मतलब क्या है समझो, मैं आपको क्या समझा रहा हूं। अगर एट कुल मिलाकर, चाहे मैं अगर बोल दिया एडिशन सब्सट्रैक्शन नहीं, वहां पर कॉमन, कॉमन दिमाग आपको लगाना है, कॉमन सेंस लगाना है। जैसे देखो तीस है, तीन सौ है, छः हजार है, नब्बे हज़ार है। अब इसको, इसमें कितना जीरो आएगा? अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा तो क्या इसको बैठ कर ऐड करोगे क्या? तब सो, सो, सोचो, कॉमन कॉमन दिमाग लगाओ अपना, बच, बचपन में कैसे जोड़ते थे आप? नौ हज़ार ऊपर लिखोगे उसके नीचे नब्बे हज़ार ऊपर लिखोगे, उसके नीचे छः हज़ार लिखोगे, उसके नीचे तीन सौ लिखोगे, उसके नीचे तीस लिखोगे ना। तो जिस, जब एडिशन की बात करते हैं तो जि, जिस नंबर में जितने कम जीरो आते हैं आफ्टर एडिशन, एडिशन करने के बाद उस, उस जो योगफल आता है उसके लास्ट में उतना ही जीरो आते हैं। सोचो इसमें चार जीरो, इसमें तीन जीरो, इसमें दो जीरो, इसमें एक जीरो है, तो मतलब जब एडिशन करोगे तो सिर्फ एक ही जीरो आएगा। number of zeros कितने आएंगे? एक आएगा। कैसे आएगा सोचो, मैं एडिशन में आपको समझा रहा हूं। ऐसे ही तो लिखोगे नब्बे हजार ऐसे लिखोगे, फिर लिखोगे छः हजार, फिर लिखोगे तीन सौ, फिर लिखोगे तीस। अब देख लो चाहे कितने भी जीरो हैं, जिसका जीरो कम था, लेकिन ये ये ध्यान रहे ये रूल कब लगते हैं। जैसे यहाँ पर चार जीरो था, फिर एक जीरो कम हो गया, फिर एक जीरो कम हो गया, फिर एक जीरो कम हो गया, तब ऐसे रहेगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पर चार जीरो है फिर यहाँ पर भी चार जीरो फिर तीन जीरो, हो सकता है कि नौ नौ आ जाए तो फिर वो एक एक्सीड हो जाएगा। ठीक है, ध्यान से समझो। देखो मैं क्या समझा रहा हूँ। यहाँ पर देखो चार जीरो है, तीन जीरो है, दो जीरो, एक जीरो है। अगर इसको कॉमन सेंस में जो देखोगे तो यही तो होगा, लास्ट में एक ही जीरो बचेगा, ये तीन बचेगा, ये तीन बचेगा, छः बचेगा, नौ बचेगा। तो मैं समझा रहा था यही कि जब सबसे ज़्यादा जीरो उससे एक कम हो, मतलब यहाँ पर सबसे ज़्यादा जीरो मतलब एन जीरो हो, एन माइनस वन जीरो हो, फिर n minus two zero, n minus three zero, मतलब अगर यहाँ दस जीरो है तो यहाँ आठ नौ जीरो होना चाहिए, यहाँ सात सात जीरो आठ जीरो होना चाहिए, सात जीरो से ऐसे ऐसे कम होते हुए जाना चाहिए। ठीक है, तो आप जिसका मिनिमम जीरो रहेगा वही जीरो लास्ट में आएगा। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया। चलो अब क्वेश्चन लगाते हैं, कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं आपको बेसिक, एकदम बेसिक से समझा दिया हूँ, अब क्वेश्चन लगा लेते हैं। ठीक है, देखो लगाओ इस क्वेश्चन को, एक मिनट लगाओ, सॉल्व करो, क्या आएगा। देखो find the number of zeros at the end of the product. अभी मैं आपको पढ़ा रहा था, अभी समझाया कि गुणा करते हैं तो क्या किस पे कंसंट्रेट करेंगे, सिर्फ कंसंट्रेट करेंगे, कंसंट्रेट करेंगे क्या, किस पे ध्यान देंगे, सिर्फ दो और पाँच के पावर पे ध्यान देंगे। हो सकता है दो और पाँच का पावर ना भी आए, हो सकता है एक ही बार दो आए, एक ही बार पाँच आए, फिर भी तो दो के पावर एक, पाँच के पावर एक ही हुआ ना। कुल मिलाकर पावर पे ही आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो उस समय क्या करेंगे, देखते हैं कि कितना पेयर बनता है, जितना पेयर बनेगा और दो जिसका पावर कम रहेगा वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। अब जैसे पंद्रह है तो कैसे लिखोगे आप, ऐसे ही तो लिखोगे, पंद्रह इंटू सोलह इंटू अट्ठारह इंटू पच्चीस इंटू पैंतीस इंटू चौबीस इंटू बीस, कैसे लिखोगे? पंद्रह का लिखोगे तीन इंटू फाइव लिखोगे, सोलह का लिखोगे टू पावर फोर लिखोगे, अट्ठारह का क्या लिखोगे three into two into two लिखोगे ना, थ्री पावर टू, तीन तीन का नौ दूनी अट्ठारह। पच्चीस के लिए क्या लिखोगे, पाँच स्क्वायर लिखोगे पच्चीस के लिए, पैंतीस के लिए पाँच इंटू सात लिखोगे, चौबीस के लिए क्या लिखोगे, चार छक चौबीस, दो दूनी चार दूनी आठ, थ्री के चौबीस और ये चार पच्चे बीस, यही तो लिखोगे आप, यही लिखोगे ना। अच्छा उधर लिख दिया ज़्यादा, कोई ना खींच दे रहा हूँ, चलो ठीक है ना, यही तो हुआ, ये लिखोगे बस। इसमें आप दो और पाँच के पावर को बस देखना और कुछ नहीं है, बकिया ये तीन सात इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके मल्टीप्लीकेशन में पता चल जाएगा कितना जीरो आएगा, बस जोड़ लो। पहले दो से निकाल लेते, दो के पावर कितना है, दो के पावर चार है, चार एक पाँच, पाँच दो सात दो नौ, ठीक है, दो के पावर नौ, चार एक पाँच दो सात दो नौ, ठीक है। पाँच के पावर देख लो, पाँच के पावर यहाँ पर एक पावर है, यहाँ पर दो पावर है, दो एक तीन, तीन एक चार एक पाँच, इंटू फाइव पावर फाइव, एक तीन एक चार एक पाँच, बस हो गया। और आपको कुछ नहीं सोचना है क्या मल्टीप्लीकेशन आ रहा है उससे नहीं। ये क्वेश्चन क्या पूछा है, गुणनफल के अंत में शून्यों की संख्या बताई है, ठीक है, प्रोडक्ट हुआ उसका सम, तो कितना, किसका पावर कम है, पांच का पावर कम है, ठीक है, पांच के पावर कम है इसलिए कितने शून्यों की संख्या आएगी, पांच आएगा, ठीक है, पांच आएगा। देखो पांच, ठीक है ना, ऑप्शन सी। चलो समझ गए होगे। कुल मिलाकर हमें दो और तीन, दो और पांच के पावर पे कंसंट्रेट करना है। दूसरा question, find the number of zeros at the end of the product, ठीक है। आज हम कुछ जल्दी जल्दी क्वेश्चन लगा लेते हैं, कल और टफ क्वेश्चन में लेके आऊंगा। तो देखो नए बच्चों को तो टफ ही लगेगा, पुराने बच्चों को नहीं लग रहा होगा। अब देखो इसमें देखो क्या लिखा है, कैसे निकालोगे, देखो पांच, अच्छा चलो मैं लिख देता हूँ, ये देखो पाँच का स्क्वायर है, ये बीस है, बीस का मतलब दो दूनी चार पच्चे बीस into two power eight into पाँच दूना दस, टू इंटू फाइव सोलह है ना, सोलह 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 के लिए क्या लिखोगे, टू पावर फोर लिखोगे, और, और एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस के लिए क्या लिखोगे, फाइव पावर थ्री, यही तो लिखोगे, बस हो गया। अब बस आपको क्या करना है, दो और पाँच को एक जगह लाके देख लो कितना दो है कितना पाँच है, ठीक है। अब आप उसके अलावा आपको किसी से मतलब नहीं। तो देखो पाँच के पावर दो है, दो एक तीन, यहाँ पर देखो दो एक तीन एक चार तीन सात, दो एक तीन एक चार तीन सात, यानी फाइव पावर सेवन इंटू, अब टू के पावर देख लो, टू पावर टू एट, आठ दो दस, दो बारह, बारह चार सोलह, सोलह, ठीक है ना, two power sixteen, two power sixteen, two power sixteen क्या है, ध्यान से समझो क्या मैं बोल रहा हूं आपको। पाँच एक दो एक तीन एक चार तीन सात, क्या मैं सात लिख बोल रहा हूं, देखो सात का मतलब ये पावर जोड़ रहा हूं, ठीक है, क्योंकि बेस सेम होते हैं पावर ऐड जाते हैं। अब देखो यहाँ पावर जोड़ो, टू पावर टू एट, आठ दो दस, दस, आठ दो दस, दो बारह, चार सोलह, ठीक है। मतलब इसमें कितने जीरो बनेंगे, number of zeros कितने होंगे, सेवन, ठीक है। आपका ऑप्शन क्या है, सी, ठीक है ना, सात जीरो होंगे। अच्छा एक चीज आपको यहां से कॉन्सेप्ट क्या क्लियर हुआ, एक आपने अभी जब पढ़ रहे हो तो कुछ दिमाग में क्लिक किया, क्लिक एक किया होगा आपको कि आप देख रहे होगे ना दो की जो संख्या है वो ज्यादा मिल रही होगी, दो की संख्या, पांच की संख्या कम मिलती है। जैसे एक से ले एक से लेके एक गुणे दो गुणे तीन गुणे चार गुणे पांच गुणे दस कर दोगे ना, उसमें देखोगे दो ज्यादा मिलेगा, पांच कम मिलेगा। तो ऐसे भी दिमाग लगा सकते हो आप। एक एक झलक खाली आप देख लिए, आठ पावर है और यहाँ पर आपने क्या जोड़ा था अभी देखो जोड़े थे फाइव पावर सेवन जोड़ा था आपने, और यहाँ पर आपको डायरेक्ट मिल गया टू पावर एट, तो आपको इतना तो क्लियर समझ में आ गया कि दो की जो पावर वो ज्यादा आता है, ठीक है, दो की पावर ज्यादा आएगा तो आपको जोड़ना भी नहीं चाहिए था। देखो मैं फिर समझ रहा हूं मैं क्या बोल रहा हूं, यहाँ पर देखो आपने जोड़ा फाइव पावर सेवन आ गया और यहाँ पर डायरेक्ट दिख रहा है टू पावर एट, इससे क्लियर हो गया कि, कि भैया इसका पेयर नहीं बन पाएगा, इसका कॉम्बिनेशन नहीं बन पाएगा, five five power seven two power seven में सात कॉम्बिनेशन बन पाएगा, तो आपको जोड़ना भी नहीं चाहिए था। इससे भी समझ जाते, सीधे लिख देते, देखते ही समझ जाते, आठ है मतलब सात, जो कम वाला पावर है तो कम वाला पावर का मतलब यही होगा, सात बनेंगे, ठीक है। तो आपका ऑप्शन सी सही होगा, ऐसे आपको सोचना है।
हम दो, दो की जो पावर है ज़्यादा ही मिलेगी हमेशा, हमेशा नहीं, ऐसा कोई बात नहीं हमेशा, लेकिन इतना क्लिक कर जाए। कभी कभी देखोगे कि दो की पावर कम मिल रही है, पाँच की पावर ज़्यादा मिल रही है, तो जो दो की पावर कम मिल रही है तो दो की पावर कम, वही समझ जाओगे कि उसका तो पेयर बन नहीं पाएगा, कॉम्बिनेशन तो कम वाले का ही कॉम्बिनेशन बनेगा, तो ही आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर भी देखो सात बना, मैं देख लिया, यहाँ पर आठ बन रहा है, और, और भी देखने पे जोड़ने पर सोलह बन रहा है, तो कोई मतलब नहीं है, आपको सात से ही मतलब है, क्योंकि सात ही कॉम्बिनेशन बन पाएंगे, तो जोड़ना ही नहीं उतना मेहनत, एग्जाम में आपका समय बच जाएगा। चलो next question, find the number of zeros at the end of the product. इस प्रोडक्ट का कितना जीरो आएगा एट द एंड में, ठीक है ना, जब इसका प्रोडक्ट करोगे, मतलब गुणा करोगे, करो पचास इंटू, देखो मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है ना, तो टाइम नहीं लगता जब आपको समझ में आ जाएगा तो। सीधे सीधे क्या करना, हमें पावर देखनी है। पचास कैसे लिखोगे, पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, तो पाँच स्क्वायर इंटू टू, जिसको फैक्टर करने आता है उसको और आसान हो जाएगा, उसको फैक्टर करने नहीं आएगा परेशान हो जाएगा। पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस छः सौ पच्चीस, तो फाइव, फाइव पावर फोर, पंद्रह का तीन इंटू पाँच, दस का पाँच इंटू टू। अब देखो छः, छः पच्चे तीस, तीस का मतलब दो तीन छः पच्चे तीस। अच्छा एक चीज़ अब नोटिस करो, देख रहे हो यहाँ पर पाँच की पावर ज़्यादा आने लगा, दो कम हो गया, दो कम हो गया, तो बस आपको कंसंट्रेट दो पे करना है। देख लो चार दो छः ऐसे ही हो जा रहा है, तो जोड़ने की जरूरत ही नहीं। अब दो देखो दो बहुत कम दिख रहा है, एक दो तीन, एक दो तीन ही दिख रहा है, मतलब टू पावर थ्री दिख रहा है, फाइव तो बहुत ज्यादा दिख रहा है, तो जाहिर सी बात है ती-, दो, दो गुणे पांच का तीन ही कॉम्बिनेशन बन पाएगा, और बकिया क्या होगा, पांच बेचारा अकेले रह जाएगा, ठीक है, कॉम्बिनेशन नहीं बना पाएगा, दस बनाने के लिए वो अकेले रह जाएगा। उसके साथ कुल मिलाकर हमें देखना होता है ना, पांच गुणे दो मतलब दस लाना है, तो टू पावर थ्री है और फाइव का फाइव देखो वैसे भी बहुत एक्सीड कर रहा है, फाइव के पावर यहाँ देखो पाँच चार दो छः एक सात एक आठ एक नौ, फाइव पावर नाइन आ जा रहा है, तो जाहिर सी बात है दो जो है तीन, तीन बार कॉम्बिनेशन बना पाएगा, और बकिया जो छः, छः, छः बार जो पाँच हो वो बेचारा अकेले रह जाएगा, ठीक है। तो देखते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये जो मल्टीप्लीकेशन आएगा इसमें प्रोडक्ट के लास्ट में तीन जीरो आएंगे, तो number of zeros कितना हो गए, number of zeros थ्री, ठीक है। चलो थोड़ा जल्दी जल्दी लगाते हैं, वीडियो लंबा हो जाए, मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा सा धीमे धीमे चल रहा था, ठीक है। ये लगाओ एक question, find the number of zeros at the end of the product, कैसे सॉल्व करोगे? चलो एक सौ पचास इंटू ढाई सौ इंटू छः सौ पच्चीस इंटू एक सौ पच्चीस। थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओगे तो आपको नया नया जो पढ़ रहा होगा उसको थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन कोई बात नहीं, आप समझ वीडियो को रिपीट करके देखना, आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है, घबराना नहीं है।
एक सौ पचास गुणे पच्चीस गुणे छः सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, पचहत्तर, बीस, सोलह, ठीक है। तो इसको कैसे लिखोगे, एक सौ पचास को कैसे लिखोगे, देखो ध्यान से, इसको और भी शॉर्ट ट्रिक से लगा सकते हो। अभी तो दो और पाँच के कॉम्बिनेशन से बता रहा था, यहाँ पर आपको दो जीरो दिख गया पहले ही। देखो ढाई सौ में भी एक जीरो, एक सौ पचास में भी एक जीरो, बीस में भी एक जीरो दिख जा रहा है। तो पहले इसको अलग कर लो, आपको आसान हो जाएगा। तो क्या लिख सकते हो, पंद्रह गुणे दस लिख सकते हो ना, पच्चीस गुणे दस, छः सौ पच्चीस को क्या लिख सकते हो, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस छः सौ पच्चीस, ठीक है, चार हो जाएगा, फाइव पावर फोर, और पच्चीस एक सौ पच्चीस का मतलब फाइव पावर थ्री इंटू पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, क्या लिखोगे, पच्चीस square into three into two into ten into two power four, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह होता है ना, टू पावर फोर। तो देखो एक दो, यहाँ पर तीन जीरो तो कंफर्म है, तीन जीरो तो अभी आएगा ही आएगा मल्टीप्लीकेशन में। पहले इसको तोड़ लो, टू थ्री इंटू फाइव हो जाएगा ये, ये छोड़ दो अभी, क्योंकि देखो शॉर्टकट क्या है, ये तीन जीरो तो दिख रहा है। वैसे भी हमारा, हम लोग मेन उद्देश्य क्या है, मेन ऑब्जेक्ट क्या है कि हमें दस लाना है, पाँच और मिनिमम मिनिमम दस लाने के लिए पाँच और दो का कॉम्बिनेशन चाहिए। तो इसका मतलब ये आपको दिख रहा है पाँच और दो का कॉम्बिनेशन इसके अंदर है, इसके अंदर भी पाँच और दो का कॉम्बिनेशन है, इसके अंदर भी पाँच और दो का कॉम्बिनेशन है। तो इस तो पता ही चल गया कि तीन जीरो तो आएंगे आएंगे गुणा करने पर, गुणनफल में। और देख लेते हैं क्या पाँच और तीन, पाँच और दो का कॉम्बिनेशन बन रहा है क्या। तो तीन और पाँच हो गया, पच्चीस के लिए पाँच स्क्वायर हो गया, ये तो ये तो समझ रहे हो ना, चलो दस लिख लो, कंफ्यूज हो जाओगे। अच्छा इसका क्या हो जाएगा, दस, देखो मेरी बात समझो ध्यान से, तीन गुणे पाँच हो गया, दस लिख दिए, पाँच पचे पच्चीस इंटू टेन लिख दिए, इंटू फाइव पावर कितना हो जाएगा। अब लोग यहाँ से थोड़ा शॉर्ट कर लेते हैं, चार तीन सात दो नौ, ठीक है ना, माने फाइव पावर नाइन इंटू चार तीन सात दो नौ हो गया, into three into two power five, ठीक है, ये इतना तो समझ गए होगे, इंटू टेन, इतना भी समझ रहे हो। अब क्या, अच्छा एक ध्यान से एक चीज देखो, फाइव पावर नाइन हो गया, फाइव पावर टू, अब क्या, और यहां पर देखो टू पावर फाइव आ रहा है, तो क्या जोड़ने की जरूरत है क्या, सोचो।
इसको तो आप फाइव पावर नाइन है, फाइव पावर टू है, फाइव पावर वन है, तो क्या इसको जोड़ोगे क्या? पहले ही पता चल गया ना, टू के पावर फाइव में दो का दो इसमें कम आ रहा है, पांच इसमें ज्यादा आ रहा है, तो कॉम्बिनेशन तो टू पावर फाइव और टू पावर देखो कितना आ रहा है, पांच तो ऐसे भी ज्यादा है, दो से ज्यादा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ ये हुआ कि ये पांच कॉम्बिनेशन तो बनेंगे ही बनेंगे, प्लस एक दो तीन, तीन जीरो अलग से, पांच तीन आठ, पांच तीन आठ यही हो गया, पांच तीन आठ यही हो गया, ठीक है। अब देख लो, ए अब आप ही सोचो, कॉमन सेंस लगाओ, दो एक तीन और नौ तीन बारह, बारह बारह तो फाइव पावर ट्वेल्व हो गए, तो कोई मतलब नहीं रहा क्योंकि दो पावर पाँच है, सिर्फ पांच ही कॉम्बिनेशन बना पाएगा ये, तो ये तो पांच कॉम्बिनेशन बना लिया, प्लस एक दो तीन जीरो, तो टोटल आठ जीरो आएंगे, ठीक है, आठ जीरो आएंगे। ऑप्शन में देखो, ऑप्शन में यहाँ पर गलत दिया हुआ है, यहाँ पर आठ जीरो आएगा, ठीक है। ऑप्शन नाइन की मतलब एक ऑप्शन आपका एट होगा, यहाँ पर ऑप्शन टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, एट आएगा ऑप्शन इसका। आप चाहो तो इसको लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, five power twelve into two power five लिख सकते हो, into ten cube, ten cube का मतलब तीन जीरो था ना, तो पाँच तीन आठ हो गया, डायरेक्ट यहाँ से भी लिख सकते हो, इतना नहीं, जिसको फैक्टर करने आएगा वो समझ जाएगा मैं कर क्या रहा हूँ। चलो ये क्वेश्चन देखो, सत्तर इंटू अस्सी इंटू सोलह इंटू चौंसठ into five power six into thirteen into eighteen into इकतीस पच्चीस, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, यहाँ पर आप एक फिर वही कॉन्सेप्ट लगाना है, दो जीरो मिल गया, इसको हटा लो, पहले ही खत्म कर लो। Seven into ten into two power three into ten, दो दूनी चार दूनी आठ, दाम है अस्सी, ठीक है, into two power four into two power six, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूना चौंसठ, ठीक है, into five power six into thirteen into तीन तिरिक का नौ दूना अट्ठारह इंटू पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस, पच्चे छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस पच्चे इकतीस सौ पच्चीस बने फाइव पावर फाइव। अब एक कॉमन सेंस लगाओ, देखो इसमें दो ज़्यादा दिख रहा है, पाँच कम है, टू पावर थ्री है, two power four, two power six है, ठीक है, तो छः चार दस तीन तेरह एक चौदह तो यही हो जा रहा है। तो इसका मतलब हम, मे, मेरा मेन काम किससे रहेगा, पाँच से रहेगा, क्योंकि दो ज़्यादा हो जा रहा है कॉम्बिनेशन में। बनाना दो और पाँच के पेयर बनाना है, तो पाँच सिर्फ दो के साथ कितने बार जुड़ पाएगा, मतलब कितने बार पेयर बना पाएगा, टू पावर फाइव एक ये मिल गया, और टू पावर सिक्स छः पाँच ग्यारह हो गया, टू पावर सिक्स, ठीक है ना, टू पावर सिक्स तो यही हो गया, five power five power eleven हो गया। समझो मेरी बात मैं क्या समझा रहा हूँ, अगर आपको ऐसा नहीं समझ में आया इतना शॉर्ट तो मैं आप पूरा लिख दे रहा हूँ, ठीक है। Seven into ten into ten into, अगर आपको नहीं समझ में इसलिए समझाने के लिए लिख रहा हूँ, two power three two power four, चार तीन सात, सात छः तेरह, एक चौदह, टू पावर फोर्टीन इंटू, ठीक है, five power six, five power five, छः पाँच ग्यारह, five power eleven into thirteen into three power two, यही तो हुआ। तो कितना कम देख लो, बस इतना ही आपको ध्यान देना है। ग्यारह कॉम्बिनेशन ये बना पाएगा और दो कॉम्बिनेशन ये बना पाएगा, ठीक है। ग्यारह कॉम्बिनेशन ये बना पाएगा, दो कॉम्बिनेशन ये बना पाएगा, टोटल तेरह कॉम्बिनेशन बनेगा, तेरह, ठीक है, तेरह। number of zeros कितने होंगे, number of zeros तेरह होंगे, ठीक है। देख लो कॉमन सेंस है। सत्तर के लिए दस हुआ, अस्सी के लिए भी दस निकल गया, दो जीरो तो यही बच गया, दो जीरो यही बच गया, और इसको कर दिए two power four, two power six, छः चार दस, दस तीन तेरह तो यही हो गया, तेरह चौदह हो गया ये, ठीक है ना। और ये देखो पाँच का पावर छः, पाँच के पावर छः, पाँच के पावर पाँच, तो पाँच के पावर ग्यारह हो गया, और कहीं आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है, तो पाँच के पावर ग्यारह हो गया, तेरह तीन पावर टू, आपको किससे मतलब है, टू और फाइव के कम, जिसका पावर कम होता है उतना ही हमें, उतना हमें पेयर मिलता है। तो देखो ग्यारह तो ये मिल गया, ग्यारह पेयर ये मिल गया, और देखो दो जीरो इधर इधर लग गया है, क्योंकि ये two power five, two power five, ये भी तक कॉम्बिनेशन बनाएंगे ना, तो ग्यारह दो तेरह, तो आपका आंसर तेरह आएगा, ठीक है। ऑप्शन में देखो, ऑप्शन में तेरह नहीं है, अभी मिसप्रिंट है, बारह लिखा हुआ है, तेरह ऑप्शन आएगा, ठीक है, तेरह आंसर आएगा आपका, ठीक। चलो देख लो, देख लो, नॉर्मल बात नहीं है, नॉर्मल समझ में नहीं आएगा जब तक आप थोड़ा सोचोगे नहीं। Mathematics is beyond the thinking, ठीक है, इतना आसान नहीं है। चलो अब एक क्वेश्चन देखो कैसे लगाओगे। Two power three, three power four, four power five, ये एक कॉम्बिनेशन है एक, ठीक है। Two power three, three power four, four power five into five power six, ये प्लस एक कॉम्बिनेशन ये है, three power five, five power seven, seven power nine, eight power ten, plus एक कॉम्बिनेशन ये है, four power five, five power six, six power seven, seven power eight, और एक कॉम्बिनेशन देखो ये है, ten power two, fifteen power three into twenty power four, ठीक है। अब आपको निकालना है क्या, the number of zero at the end of the product, मतलब इनका प्रोडक्ट, इनका प्रोडक्ट, इनका प्रोडक्ट, फिर इनका प्रोडक्ट का एडिशन, लास्ट में देखो माइनस भी लगा, इसीलिए मैं आपको समझा रहा था यहाँ पर कॉमन सेंस प्लस माइनस हर चीज देख के लास्ट में रिजल्टेंट में कितना जीरो आएगा हमें ये पता करना है, ठीक है। देखो सॉल्व करके।
अब देखो मैं एक एक करके सॉल्व कर दे रहा हूँ। Two power three into three power four into four power five into five power six. इसमें अगर हम देखें कितने जीरोज आएंगे, तो देखो कैसे लिखोगे, हमें पता करना है कितने जीरोज आएंगे, तो बस हमें ये निकालना है कि टू और फाइव का कॉम्बिनेशन कितना है। तो देखो टू पावर थ्री ये हो जाएगा, और देखो फोर पावर फाइव का मतलब क्या हो जाएगा, two power two power five होगा, यही तो होगा, into three power four into two power three into five power six. तो मतलब कितना हो जाएगा, पाँच दूना दस हो गया। ये पहले ही तो आपको पता चल गया कि सिर्फ जो कम पावर उसी को देखेंगे। जब पहले ही पता चल गया ना दो, दो की पावर दस हो जा रहा है, दस तीन तेरह है, तो उतना सोचना ही नहीं है। फाइव की पावर सिक्स है, मतलब इसमें कितने जीरो जाएंगे, सिक्स जीरो आएंगे, बस इतना ही सोचना है, इतना तो मेहनत ही नहीं करना है। इसीलिए मैं दो और पाँच का कॉम्बिनेशन समझाया था आपको। अब देखो three power five into five power seven into seven power nine into eight power ten. अब देख लो फाइव पावर सेवन है, अब देखो एट पावर टेन का मतलब क्या हुआ, दो दूनी चार दूनी आठ, माने टू पावर थ्री के पावर टेन मतलब टू पावर थर्टी हो जाएगा। और यहाँ फाइव पावर सेवन है, तो बस आपको सेवन ही टू इंटू फाइव का कॉम्बिनेशन मिलेगा, तो मतलब यहाँ पर सात जीरो मिलेंगे। समझो मेरी बात ध्यान से। यहाँ पर देखो क्या होगा, four power five into five power six into six power seven into seven power eight. अब देखो यहाँ पर कितने मिलेंगे, फोर पावर फाइव है, five power six, six power seven, seven power eight, तो वैसे भी फोर पावर फाइव का मतलब two power two by two power ten हो जाएगा, और यह फाइव पावर सिक्स तो यहाँ पर भी छः ही मिलेंगे, क्योंकि हमें सिर्फ पाँच, दो और पाँच में जिसकी पावर कम है उसी से मतलब है। दो और पाँच में पाँच की पावर कम है उतना ही कॉम्बिनेशन बनेगा, पाँच की पावर छः तो इसका मतलब इतना ही कॉम्बिनेशन बनेगा। तो यहाँ, यहाँ का और यहाँ की वैल्यू और यहाँ की वैल्यू पता चल गया। और एक देखो यहाँ का वैल्यू निकालना है, क्या है, ten square into fifteen cube into twenty, twenty power four. अब यहाँ पर देख लो दो के दो इंटू फाइव है, ठीक है, इंटू थ्री इंटू फाइव है, into two power two into five power four, यही तो करोगे। अभी भी देखो दो के पावर ज़्यादा यहाँ पर आ रहा है, देख लो टू की power two into five power two आ रहा है, into three power three into five power three into two power eight into five power four. क्यों, चार दूना आठ, टू पावर एट हो जाएगा ना। सर ये इंटरेस्ट पढ़ाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। फाइव पावर फोर हो गया। तो अब देख लो कितना कॉम्बिनेशन बन रहा है, चार तीन सात और देखो दो सात दो नौ, मतलब कि यहाँ पर कितना आएगा, number of zeros nine zero आएंगे, ठीक है। number of zeros कितना आएगा, नाइन जीरो आएंगे। बस अब सोच लो कि इन नाइन जीरोज में से नाइन जीरोज है, नाइन हमें पता करना है कि ये जो भी इसका आंसर आएगा इसमें कितने जीरो जाएंगे। तो सोचो यहाँ पर नाइन जीरो जाएंगे, नाइन जीरोज, ठीक है, ऐसे लिख के नाइन तक लिखोगे आप, चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। इसमें से सेवन पावर वाले को माइनस करोगे, सेवन पावर वाले को एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है ना, सात का मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, नौ नौ हो गया, यहाँ सात जीरो वाला हो गया। अब देखो छः जीरो वाला कैसे लिखोगे, एक दो तीन चार पाँच छः जीरो वाला लिखोगे, फिर लिखोगे यहाँ पर एक और छः जीरो वाला है ना, एक दो तीन चार पाँच छः, तो कितने जीरो आएंगे सोच के देखो, छह ही जीरो तो आएगा ना, माइनस करोगे क्योंकि देखो ये माइनस का निशान लगा है, माइनस है ना, ये देखो कहाँ गया, minus ten square into fifteen into twenty four है, ट्वेंटी पावर फोर है, बीस के पावर चार है, तो मतलब सब इसमें से नहीं, माइनस का निशान है, इसमें से घट, इसमें से ये घटेगा, तो जब कम करोगे, ये देखो nine power seven power six power six power, तो देखो यहाँ पे जीरो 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 यहाँ पे उतर जाएगा, मतलब टोटल जीरो कितना आएगा at the end of the result, छः जीरो आएगा। ये मैं समझाने की आपको कोशिश कर रहा था, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, सिक्स होगा। आई होप आपको समझ में आएगा नंबर ऑफ जीरो। ये तो भी मैंने आसान क्वेश्चन लिया है, कल number of zeros हम लास्ट एंड कर देंगे, खत्म कर देंगे, उसके बाद रिमाइंडर थ्योरम पढ़ेंगे, तो आपको समझ, उसमें मैं कल और फैक्टोरियल से रिलेटेड क्वेश्चन लाऊंगा कि फैक्टोरियल जब आते हैं तो उसको कैसे नम, नंबर सिस्टम में, नंबर सिस्टम में फैक्टोरियल के क्वेश्चन आते हैं, और फैक्टोरियल में भी पूछा जाता है कि कितने जीरो जाएंगे एट द एंड में। जैसे फैक्टोरियल पाँच है, फैक्टोरियल बीस है, फैक्टोरियल पच्चीस है, इसमें कितने जीरो, क्योंकि फैक्टोरियल का मतलब आपको पता है a one into two into three into four into five जितने भी नंबर है, फैक्टोरियल बीस है तो fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty तक का मल्टीप्लीकेशन करोगे, तो पूछ रहा है कि उस मल्टीप्लीकेशन करने पर कितना जीरोस आएगा, तो ये सब पता करने के लिए कल हम कुछ एक्स्ट्रा सीखेंगे, ठीक है। तो आज इतना ही रहने देते हैं, कल हम फैक्टोरियल से रिलेटेड जितने भी नंबर सिस्टम में ट्रेलिंग जीरो से मतलब कितने जीरो आएंगे उसके क्वेश्चन आएंगे, हम सब करेंगे, ठीक है। Thank you.